Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 27 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को ज़रूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। प्रिया मलिक ने किस देश में आयोजित विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं ऑस्ट्रिया, क्रोएशिया, स्लोवाकिया या फिर हंगरी। सही आंसर होगा option D. So Priya Malik clinched gold at the World Cadet Wrestling Championship held in Hungary. तो हंगरी में ये चैंपियनशिप हुई है, वर्ल्ड कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप, और यहाँ पर जो इंडियन रेसलर हैं प्रिया प्रिया मलिक, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो इन्होंने सेनिया पातापोविच इनको हराया है और वेट कैटेगरी आप याद रखिएगा 73 केजी वेट कैटेगरी में इन्होंने जीता है। देखिए, कोई भी आप रेसलिंग से जुड़ा हुआ Current Affairs पढ़ते हैं तो उसमें आप वेट कैटेगरी जरूर याद रखा कीजिए। वेट कैटेगरी ही आपके ज़्यादातर एग्जाम में पूछ लिया जाता है जब क्वेश्चन बनता है। हंगरी की अगर हम बात करें तो कैपिटल बुदापेस्ट है और करेंसी है हंगेरियन फोरिंट। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में तामुलपुर मेडिकल कॉलेज की आधारशिला रखी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So union home minister Amit Shah laid the foundation stone of Tamulpur medical college in Assam. जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में, तो आसाम में इस मेडिकल कॉलेज की स्थापना होगी और इसका जो है आधारशिला रखी गई है। साथ ही इन्होंने जो गुवाहाटी में स्टेट कैंसर इंस्टीट्यूट है, यहाँ पर रेडियोथेरेपी ब्लॉक इसको भी इनॉग्रेट किया है। आसाम के बारे में आपको जानना चाहिए, यहाँ के गवर्नर जगदीश मुखी हैं, सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा हैं और कैपिटल दिसपुर है। आसाम के बारे में हम कई बार ये जानकारी ले चुके हैं, फिर से आप रिवाइज कर लीजिए ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। आसाम को प्रागज्योतिषा या कामरूपा के नाम से भी जाना जाता है। इसको land of red river and blue hills भी कहा जाता है। ये फैक्ट आप याद रखिएगा, एसएससी में पूछा गया है। साथ ही यहाँ पर सात नेशनल पार्क अब हैं। एक तो काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क है, रायमोना नेशनल पार्क है, ओरांग नेशनल पार्क है, नमेरी नेशनल पार्क है और देहिंग पटकई नेशनल पार्क है। साथ ही पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी यहाँ पर काफ़ी फेमस है। यहीं पर कामाख्या टेम्पल भी है और ये किस हिल पर है ये भी आपको जानना चाहिए, नीलाचल हिल पर है।
आसाम से जुड़े अगर हम हाल ही के Current Affairs की बात करें जो बिल्कुल लेटेस्ट हमने पढ़े हैं, तो वो एक तो ये है कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने chief minister's COVID nineteen widow support scheme इसको लॉन्च किया है। साथ ही आसाम गवर्नमेंट जिस तरह से भारत रत्न अवार्ड दिया जाता है और पद्म अवार्ड्स जो दिए जाते हैं, इसी की तरह state government, Assam state government भी इस तरह के पुरस्कार देगी। साथ ही आसाम गवर्नमेंट ने चीफ मिनिस्टर शिशु सेवा स्कीम इसको भी लॉन्च किया है। जिन भी बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खो दिया है उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जाएगी। आगे बढ़ते हैं। Differently abled sportsman of the year किसे चुना गया है? सही आंसर होगा option A. So Pramod Bhagat has been named differently abled sportsman of the year. तो देखिए world number one para shuttler हैं प्रमोद भगत। शटलर मतलब कि बैडमिंटन प्लेयर हैं और इनको differently abled sportsman of the year इस पुरस्कार को दिया गया है। आपको जानना चाहिए कि जो 2020 के पैरालंपिक्स होने वाले हैं, यानी कि डिफरेंटली एबल्ड गेम्स जो होने वाले हैं टोक्यो में ही होंगे ये, तो 24 अगस्त से 5 सितंबर 2021 के बीच में ये खेले जाएंगे। इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन यानी आईएफसी ने किफ़ायती ग्रीन हाउसिंग फाइनेंस को बढ़ावा देने के लिए किस हाउसिंग फाइनेंस कंपनी को 250 मिलियन यूएस डॉलर का ऋण प्रदान किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So International Finance Corporation has provided a loan of 250 million US dollar to HDFC Housing Finance to promote affordable green housing finance. तो देखिए जो भी low and middle income borrowers हैं जिनको पैसे की आवश्यकता है और वे ग्रीन हाउसिंग फाइनेंस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि ग्रीन हाउसिंग मतलब कि जैसे कोई रिन्यूएबल एनर्जी कोई प्रोजेक्ट है, कोई सोलर पैनल लेना चाहता है, तो इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके लिए एचडीएफसी जो है लोन प्रोवाइड कराएगा। एचडीएफसी फाइनेंस जो है ये लोन प्रोवाइड कराएगा और इसी के लिए इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन ने इसे 250 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी दिया है, यानी 1875 करोड़ रुपए का लोन दिया है। और जो भी ये लोन दिया है इसमें कम से कम 25% जो फंडिंग है वो ग्रीन अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए जानी चाहिए। आपको जानना चाहिए एचडीएफसी लिमिटेड के सीईओ के की एम मिस्त्री हैं और चेयरमैन हैं दीपक पारेख और मैनेजिंग डायरेक्टर रेणु सूद कर्नाड हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और अगर हम बात करें इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन की तो इसका headquarters Washington DC United States में है और इसके जो एमडी हैं ये मख्तार डायोप हैं और ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप का ही हिस्सा है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन। आगे बढ़ते हैं। उस भारतीय व्यवसायी का नाम बताइए जिसे Abu Dhabi chamber of commerce and industry का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सही आंसर होगा option C. So Yusuf Ali M A is the Indian businessman who has been appointed as the vice chairman of Abu Dhabi Chamber of Commerce and Industry, ADCCI.
तो देखिए अबू धाबी की जो क्राउन प्रिंस हैं शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयन, तो इन्होंने जो भारतीय बिजनेसमैन है यूसुफ अली एम ए, इनको Abu Dhabi chamber of commerce and industry का वाइस चेयरमैन नियुक्त किया है। आपको जानना चाहिए जो यूसुफ अली हैं ये लुलु ग्रुप जो कि अबू धाबी बेस्ड एक कंपनी है, इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। और ये जो पूरा बोर्ड बना है इसमें 29 मेंबर्स हैं और इसमें इकलौते भारतीय जो हैं ये यूसुफ अली हैं। नासा का यूरोपा क्लिपर किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So NASA's Europa Clipper will be launched in 2024। तो 2024 में इसको लॉन्च किया जाएगा। देखिए नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration किस लिए न्यूज़ में है ये क्वेश्चन क्यों MCQ बनाया गया है, इसकी हम हम बात कर रहे हैं। तो देखिए नासा ने जो जुपिटर का मून है, जुपिटर का मून है यूरोपा, तो यहाँ पर ये थोड़ा रिसर्च करना चाहते हैं और इसी के लिए इन्होंने स्पेस एक्स को सिलेक्ट किया है। स्पेस एक्स जो कंपनी है इसको सिलेक्ट किया है। तो किस लिए सिलेक्ट किया है ये भी जान लेते हैं। तो देखिए पहले तो ये जानिए जो यूरोपा क्लिपर मिशन है ये अक्टूबर 2024 में लॉन्च किया जाएगा, ठीक है, ऐसा प्रस्तावित है, और फाल्कन हैवी रॉकेट से इसको लॉन्च किया जाएगा। तो फाल्कन हैवी रॉकेट ये स्पेस एक्स का रॉकेट है, तो इसके थ्रू जो है भेजा जाएगा ये पूरा मिशन। और कहाँ से? कैनेडी स्पेस सेंटर, ये फ्लोरिडा यूएसए में है, ये भी आपको जानना चाहिए। तो देखिए इसका मकसद क्या रहेगा कि जो यूरोपा है, जो जुपिटर यानी बृहस्पति का जो मून है यूरोपा, यहाँ पर लाइफ कंडीशंस क्या हो सकती हैं, लाइफ कंडीशंस क्या यहाँ पर सुटेबल हैं, तो इस चीज़ को जानना यहाँ पर इसका मकसद रहेगा। मतलब कि लाइफ की यहाँ पर संभावना हो सकती है या नहीं हो सकती है। खैर ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। महिलाओं के खिलाफ अपराधों को रोकने के लिए किस राज्य की पुलिस ने पिंक प्रोटेक्शन परियोजना शुरू की? सही आंसर होगा option A. So Kerala state police launched pink protection project to prevent crimes against women. तो केरल पुलिस ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है पिंक प्रोटेक्शन। तो इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि पब्लिक, प्राइवेट और डिजिटल स्पेसेस में जो विमेन हैं उनके हितों की रक्षा करना, उनको खिलाफ कोई क्राइम्स ना हो, इसका ध्यान देना। तो इसके तहत जो इनकी फ्लीट है उसमें टेन कार्स, फोर्टी टू व्हीलर्स जिसमें कि बुलेट बाइक्स हैं, साइकिल्स भी हैं, ये सभी इंक्लूड की गई है। और इसको फ्लैग्ड ऑफ किया है, यानी कि इसकी शुरुआत की है केरल के चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन ने। साथ ही इसी में ही pink Janamaithri beat, pink Janamaithri beat इस सिस्टम को भी लॉन्च किया गया है। इसके तहत जो पुलिस ऑफिशियल्स हैं ये रेगुलरली जो घरों में जाकर महिलाओं से पूछेंगे कि उनके खिलाफ कोई डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है या नहीं हो रहा है।
केरल की अगर हम बात करें तो चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन है, गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है, कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। केरल से जुड़े हाल ही Current Affairs की बात करें तो हम सभी जानते हैं कि हमने ये पढ़ा था कि भारत का जो फर्स्ट जीका वायरस इन्फेक्शन है इस साल ये केरल में रिपोर्ट किया गया है। साथ ही केरल ने मातृ कवचम इस कैंपेन को भी लॉन्च किया है। जो भी प्रेग्नेंट वीमेन है उनको कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो दी जाएगी इस कैंपेन के थ्रू। आईबीएम किस हवाई अड्डे पर एयरपोर्ट इन अ बॉक्स स्थापित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option B. So IBM will set up airport in a box at Kempegowda international airport. जानते हैं इसके बारे में तो देखिए आईबीएम और बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, जो कि केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का ये आप नाम है, बेंगलुरु में है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आईबीएम है इसकी एक फर्म है किनरिल, तो यहाँ पर एयरपोर्ट इन अ बॉक्स इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च करेगी। इससे क्या होगा, जो भी पैसेंजर्स हैं उनको एयरपोर्ट पर अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। साथ ही जो यहाँ के जो मैन पावर है जो काम करते हैं इस एयरपोर्ट पर, उनको भी जो है एक आप कह सकते हैं उनको एक अच्छा वर्क प्लेस यहाँ पर मिलने वाला है। आईबीएम के बारे में आपको जानना चाहिए, इसके सीईओ अरविंद कृष्णा है और हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है, Armonk New York United States. Colliers ने सीईओ भारत और एमडी मार्केट डेवलपमेंट एशिया के रूप में किसे नियुक्त किया है? सही आंसर होगा option B. So Ramesh Nair has been appointed by Colliers as the CEO India and MD market development for Asia. आपको जानना चाहिए कि जो कॉलियर्स है ये इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट कंपनी है, काफ़ी जाने मानी कंपनी है, इसलिए क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसने रमेश नायर को अपना इंडिया में सीईओ और एशिया के लिए एमडी मार्केट डेवलपमेंट ऑफिसर ये नियुक्त किया है। जो कॉलियर्स है इसका हेडक्वार्टर्स टोरंटो कनाडा में है। मिस इंडिया यूएसए 2021 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं रुक्मणी, मीरा कसारी, अर्सी ललानी या फिर वैदेही डोंगरे। सही आंसर होगा option D. So Vaidehi Dongre has been crowned Miss India USA 2021। So ये जो है मिशिगन से हैं वैदेही और इन्होंने मिस इंडिया यूएसए 2021 का खिताब जीता है। 25 साल की हैं, इंडिया में इनका जन्म हुआ है, लेकिन जो इनका जो रेजिंग हुई है वो अमेरिका में हुई है। किस भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान के शोधकर्ताओं ने ऐसे पदार्थों की खोज की जो यांत्रिक क्षति को स्वयं ठीक कर सकते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So researchers from Indian Institute of Science Education and Research Kolkata discovered materials that self repair mechanical damages.
देखिए जो ये इंस्टीट्यूट है I I I S E R, तो ये कई जगह पर है, ये पुणे में भी है, मोहाली में भी है, भोपाल में भी है और कोलकाता में भी है। तो कोलकाता में जो स्थित है यहाँ के रिसर्चर्स ने इस तरह का मटेरियल डेवलप किया है। जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए जो ये रिसर्चर्स हैं आई I S E R के, इन्होंने आई I T Kharagpur की टीम के साथ मिलकर एक इस तरह का पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल बनाया जिसका नाम है बाईपेराजोल ऑर्गेनिक क्रिस्टल्स। तो अगर इसमें कोई भी मैकेनिकल डैमेज होती है, इस मटेरियल में कोई भी मैकेनिकल डैमेज होती है, तो ये खुद से उसको जो है सही कर लेता है, उसको रिपेयर कर लेता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये यहाँ पर देखिए डैमेज किया गया है, फिर इसने खुद को सही रिपेयर कर लिया। इसी तरह से दिखाए गए हैं सभी, तो देख सकते हैं पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स क्या होते हैं, अगर इन पे आप थोड़ा सा भी मैकेनिकल स्ट्रेस या फिर मैकेनिकल इम्पैक्ट आप अप्लाई करें तो ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। किस संस्थान ने एग्रीकल्चर ग्रैंड चैलेंजेस लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. So centre for cellular and molecular platforms launched agriculture grand challenges. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए centre for cellular and molecular platform C camp, इसने एग्रीकल्चर ग्रैंड चैलेंजेस इसको लॉन्च किया है एग्री इनोवेशन के लिए, यानी एग्रीकल्चर के फील्ड में जो भी भारत समस्याएं झेल रहा है तो उसमें यदि आपको इस तरह का आविष्कार कर दें, इस तरह का कोई इनोवेशन कर दे, कोई इक्विपमेंट बना दें आप, ठीक है, तो उसमें जो भी इस तरह का इनोवेशन लाएगा तो उसके लिए एग्रीकल्चर ग्रैंड चैलेंजेस यहाँ पर लॉन्च किया गया है और कई तरह के यहाँ पर प्राइस भी उनको डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे और जो भी उन्होंने इनोवेशन किया है उसको इम्प्लीमेंट भी किया जाएगा। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये centre for cellular and molecular platforms है, इसका हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और ये डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी जो कि ministry of science and technology and earth sciences का हिस्सा है, इसी के तहत आता है। इसलिए क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। सरकार कितने रुपए के प्रस्तावित परिव्यय के साथ एक राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन की स्थापना करेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. The government will set up a National Research Foundation NRF with a proposed outlay of rupees 50,000 crore. तो पचास हज़ार करोड़ रुपए की लागत से नेशनल रिसर्च फाउंडेशन इसकी स्थापना की जाएगी। तो ये हाल ही में जो चर्चा है, ये क्वेश्चन इसलिए बनाया गया है क्योंकि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने इस बारे में जो है बताया कि पचास हज़ार करोड़ रुपए की लागत से नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी। हालांकि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो नई लॉन्च की गई है उसमें भी इसका जिक्र दिया गया है। आपको बता दें इसका उद्देश्य यही रहने वाला है कि जो भारत में जो रिसर्च के लिए जो फंडिंग है उसमें कोई कमी ना हो। तो इसमें जो टेक्निकल के साथ साथ जो ह्यूमैनिटीज़ में अगर कोई रिसर्च आता है तो उसमें भी फंडिंग दी जाएगी, जैसे कि sciences, technology, social sciences, arts and humanities, इसमें कोई भी अगर आपकी अच्छी रिसर्च है तो फंडिंग जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू कराई जाएगी। तो फिफ्टी थाउजेंड करोड़ रुपए की इसमें टोटल आउटले है।
शीर्ष तीन निजी क्षेत्र के ऋणदाताओं में, यानी जो लेंडर्स हैं, जो बैंक्स हैं, इनमें वित्त वर्ष 2021 में कौन शीर्ष अर्जक के रूप में उभरे हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा ऑप्शन ए। यदि फ्रेंड्स आपको कभी हिंदी समझना है तो आप वीडियो को पॉज करके इंग्लिश भी देख लिया कीजिए, इंग्लिश में अच्छे से समझ में आ जाता है। तो देखिए, among the top three private sector lenders Aditya Puri emerged as the top earner in fiscal year 21। तो देखिए, एच डी एफ सी बैंक के पूर्व एम डी एंड सी ओ रह चुके हैं आदित्य पुरी। आपको बता दें जो आदित्य पुरी है ये उन्नीस सौ चौरानवे से 1994 से H D F C bank के एम डी एंड सी ओ रहे हैं और किसी भी प्राइवेट बैंक के अब तक के सबसे लंबे एम डी और सी ओ रहने वाले व्यक्ति हैं। तो देखिए, बात हो रही है साल दो हज़ार बीस इक्कीस की। तो बीस इक्कीस में जो है, जो बीस इक्कीस का जो वित्त वर्ष है, तो इसमें सबसे ज़्यादा कमाई जो है आदित्य पुरी की हुई है। तो इन्होंने तेरह दशमलव आठ दो करोड़, थर्टीन पॉइंट एट टू करोड़ रुपए कमाए हैं। इसमें इनके जो रिटायरमेंट के बाद जो, जो पैसा मिलता है वो भी इसमें शामिल है, थ्री पॉइंट फाइव करोड़ भी इसमें शामिल है। आपको बता दें अब, अब जो है H D F C bank के जो एम डी एंड सी ओ हैं ये हैं शशिधर जगदीशन, तो इनको फोर पॉइंट सेवन सेवन करोड़ रुपए इन्होंने साल दो हज़ार बीस इक्कीस में कमाए हैं। और इसी तरह से एक्सिस बैंक के सी ई ओ की बात करें अमिताभ चौधरी, तो इन्होंने सिक्स पॉइंट फाइव टू करोड़ रुपए कमाए हैं। और आई सी आई सी आई बैंक जो कि सेकंड लार्जेस्ट लेंडर है, प्राइवेट लेंडर है, सबसे बड़ा लेंडर कौन है प्राइवेट सेक्टर में? एच डी एफ सी। दूसरे नंबर पर है आपका आई सी आई सी आई बैंक और तीसरे नंबर पर है आपका एक्सिस बैंक। तो आई सी आई सी आई बैंक के जो एम डी एंड सी ओ हैं संदीप बख्शी, तो इन्होंने thirty eight point three eight lakh रुपए एक, एक बारी कमाए और फिर उसके बाद sixty three point six zero lakh rupees इन्होंने अलग से इन्हें परफॉर्मेंस बोनस दिया गया है। तो इम्पोर्टेंट आपके लिए यही है कि सबसे ज़्यादा आदित्य पुरी ने यहाँ पर अर्न किया है। नेक्स्ट है लास काबोस मैक्सिको में Mifel Open ATP 2050 tennis tournament किसने जीता है? सही आंसर होगा option B. So Cameron Norrie won the Mifel Open ATP 2050 ATP 250 tennis tournament is Los Cabos Mexico. तो देखिए मैक्सिको में ये चैंपियनशिप हुई है, मेफेल ओपन एटीपी 250 टेनिस का टूर्नामेंट है ये, और ग्रेट ब्रिटेन के कैमरून नोरी ने यहाँ पर ब्रैंडम नाकाशिमा को हराकर ये टाइटल जीत लिया है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the capital and currency of Nigeria? Answer is Abuja and currency is naira. Friends Nigeria की सबसे कॉमन है, पूछा ही जाता है एग्जाम में, पूछ लिया जाता है, काफ़ी कॉमन रहता है ये, कई बार पूछा जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका हम कवर कर चुके हैं, अब हम अफ्रीका देख रहे हैं। तो अफ्रीका की कंट्रीज़ ज़्यादातर एग्जाम में पूछी जाती है, इसलिए आप इनको तो अच्छे से ही लिस्टेड करना।
Parambikulam Tiger Reserve is located in which state? Kerala. World Drowning Prevention Day is observed on which day? 25th of July. Which country launched the world's largest carbon market for power sector? Answer is China. Athletes from which country are competing in Tokyo 2020 Olympics under the acronym ROC? Answer is Russia. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप फ्रेंड्स हमारे इन असाइनमेंट क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट करते रहा कीजिए। और यदि आपको हमारा Current Affairs अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अब देख लेते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है what is super bit? One word में ही आप इसका आंसर दीजिएगा। What is the capital and currency of Ethiopia? Jalyukt Shivar Abhiyan is related to which state? Lala Parjan sanctuary is located in which state? काफ़ी फेमस सेंचुरी है इसको, इसका जो दूसरा नाम है वो तो आपने सुना होगा, ये वाला नाम आपने कम ही सुना होगा, तो दूसरा नाम भी बताइएगा क्या नाम है इसका, जो आप लोगों ने सुना होगा इसका वो भी आप बताइएगा किस स्टेट में है ये लाला परजन सेंचुरी। और लास्ट क्वेश्चन है pi approximation day is celebrated on which day? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। साथ ही गाइस current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ और जो फेलो एस्पिरेंट्स हैं उनके साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का Current Affairs सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। Thank you guys.